Last time preparation, last time revision बहुत ज़रूरी है, तो बिल्कुल भी ढीले ना पड़े आप लोग, पूरी मेहनत करें। लास्ट टाइम में आप पढ़ते हैं तो वो आपको अच्छे से याद रहता है। आज की इस video में कुछ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन इंपॉर्टेंट, कुछ Idiom Phrases इंपॉर्टेंट और Antonym synonyms भी इंपॉर्टेंट हम पढ़ेंगे। आज Antonym synonym दोनों को साथ में पढ़ेंगे और मैं इतने वर्ड आज आपको दिखाऊंगा कि एक ही video में आप कम से कम 50 Antonym synonym पढ़ लेंगे। तो video बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देखें। पीडीएफ के बारे में भी मैं बताऊंगा। शुरू करता हूं video को।
Hello friends, Yash Study Hub में आपका स्वागत है। जिन लोगों ने भी Channel को सब्सक्राइब कर रखा है और जो लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं उन सबको दिल से thanks. और प्लीज़ आप लोग जो सब्सक्राइब करने के बाद भी वीडियोस नहीं देखते हैं, प्लीज़ video देखा करें। जो लोग भी नए हैं वो लोग प्लीज़ Channel को सब्सक्राइब करें और Bell Icon को प्रेस करना ना भूलें।
सबसे पहले हम बात करते हैं वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की। सबसे पहले हम वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हैं कुछ। पहला क्या है, one not concerned with right और रॉन्ग, मतलब वह इंसान जो सही और गलत में भेद नहीं करता है, उसे जो मर्जी वो करना होता है, ऐसे इंसान को कहते हैं अमोरल, यानी कि अनैतिक। नेक्स्ट है a person who opposes war और यूज ऑफ मिलिट्री फोर्स, मतलब वह इंसान जो भेदभाव, लड़ाई झगड़ा, युद्ध और मिलिट्री फोर्सेस इन सब के उपयोग से बचता है, इन सब का प्रयोग करने से बचता है, तो वो इंसान कैसा है? वो इंसान शांतिवादी है, वो चाहता है शांति बनी रहे, अहिंसा रहे, तो ऐसे को पैसिफिस्ट बोलते हैं। पैसिफिस्ट मैं हिंदी मीनिंग इसलिए बताता हूँ कि ज़रूरी नहीं है सारे लोग इंग्लिश मीडियम ही हों। नेक्स्ट है fear of being enclosed in a small closed space, यानी कि वह इंसान जो छोटी जगह में, बंद जगह में रहने से डरता है, जिसको डर लगता है, तो डर या भय ऐसी चीज़ों को बोलते हैं फोबिया। और जो कम जगह में, छोटी जगह में रहने से डरते हैं उसको बोलते हैं क्लाउस्ट्रोफोबिया, यानी कम जगह में रहने का भय, कम जगह में रहने का डर, claustrophobia. Next, a person coming to a foreign land, या यहाँ पर कंट्री बोल सकते हैं, टू सेटल there, मतलब वह इंसान जो विदेश से आता है किसी देश में रहने के लिए, मतलब विदेश से आया है, ये ध्यान रखना है आपको, कमिंग, कमिंग टू, विदेश से रहने के लिए आया है कहीं पे सेटल होने, उसको बोलते हैं इमिग्रेंट। इमिग्रेंट का मतलब होता है अप्रवासी, इमिग्रेंट का मतलब होता है अप्रवासी। नेक्स्ट क्या है, आपको इन दोनों को ध्यान से पढ़ना है। A person who goes to settle in another country. अब बात आई है कि वह पर्सन जो जाता है विदेश में सेट होने के लिए, सेटल होने के लिए, मतलब यहाँ ऊपर वाले में बात की गई थी विदेश से आता है सेटल होने के लिए, उसको बोलते हैं इमिग्रेंट। लेकिन जो जाता है विदेश में सेट होने के लिए उसको बोलते हैं एमिग्रेंट, यानी कि उत्प्रवासी, एमिग्रेंट जो दूसरे देश में रहने जाता है। और जो दूसरे देश से किसी देश में रहने आता है उसको बोलते हैं इमिग्रेंट। तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है आपको।
अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है। नेक्स्ट है a person who is indifferent to pleasure और पेन, वह इंसान, वह व्यक्ति जो सुख और दुख में एक समान रहता है, ना सुख होने पर बहुत ज़्यादा खुशी, ना दुख होने पर बहुत ज़्यादा दुख, उसके लिए सुख दुख समान होते हैं। ऐसे इंसान को क्या बोलते हैं? ऐसा इंसान होता है वैरागी, जो मोह माया त्याग देता है, इसको बोलते हैं इंग्लिश में स्टोइक। तो वर्ड आपको ध्यान रखना है स्टोइक। अभी क्लास बाकी है बहुत सारी, मैं बता दूं जो भी पढ़ाया जा रहा है इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और भी बहुत सारी वीडियो, करीब फोर्टी क्लासेस हो चुकी हैं इंग्लिश की, इंग्लिश ग्रामर की, तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पूरी प्लेलिस्ट का। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं Idiom Phrase की। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखी हुई है। तो under a cloud, under a cloud, इस इडियम का मतलब क्या है? अंडर अ क्लाउड मतलब कोई इंसान जो घेरे में है। घेरे में कौन होता है? जिस पर शक होता है हमको, तो शक हो जिस पे, यानी सस्पिशियन, तो सस्पिशियन होता है यानी कि शक होना किसी इंसान पर। तो अंडर अ क्लाउड का मतलब है सस्पिशियन, शक होना। नेक्स्ट है वाई फिट्स एंड स्टार्ट्स, मतलब स्टार्ट करना और फिर रुक जाना, इस तरीके की चीज को क्या बोलते हैं? इर्रेगुलरली, यानी कि कोई चीज़ कंटिन्यू नहीं है, रुक रुक के काम हो रहा है, लगातार कंटिन्यूटी नहीं बनी हुई है, अनियमितता है हिंदी में बोलते हैं जिसको। तो बाई फिट्स एंड स्टार्ट्स, इस इडियम का मतलब है इर्रेगुलरली। नेक्स्ट है टुक टू वंस हील्स, यानी कि अपनी कोई अपनी ही हील्स यानी एड़ी को उठाना, ऐसे को क्या बोलते हैं? इस इडियम का मतलब क्या है? रैन अवे इन फियर, यानी डर की वजह से भाग जाना, इसका मतलब होता है टुक टू वंस हील्स, इसका मतलब है रैन अवे इन फियर, डर से भाग जाना। नेक्स्ट है हार्ड एंड फास्ट, यानी कठिन और तेज। इसका मतलब क्या होता है इडियम का? इसका मतलब है स्ट्रिक्ट होना, यानी कि अपने लिए डिटरमाइंड होना, मैंने जो दृढ़ किया है, जो मैंने डिसाइड किया है वो मैं स्ट्रिक्टली फॉलो करूँगा, यानी इंसान जो स्ट्रिक्ट है उसके लिए ये चीज़ यूज़ होती है idiom hard and fast. Next है क्लोज्ड फिस्टेड पर्सन, इसका मतलब क्या है? फिस्ट का मतलब हथेली कह सकते हैं आप, चुटकी कह सकते हैं। तो क्लोज्ड फिस्ट पर्सन, जिसकी मुट्ठी बंद हो, पर्सन की चुटकी बंद हो, ऐसे को बोलते हैं माइजरली पर्सन, यानी कि कंजूस व्यक्ति। तो क्लोज्ड फिस्टेड पर्सन इडियम का मतलब है माइजरली पर्सन, कंजूस व्यक्ति। नेक्स्ट है नाइनटीन टू द डजन, यानी कि देखिए आपको पता है एक डज, एक डजन में बारह चीज़ें होती हैं, लेकिन यहाँ बात की गई है नाइनटीन, यानी कि डजन से ज़्यादा, तो इसका इडियम का मतलब है टू मच, यानी बहुत ज़्यादा।
तो 19 टू द डजन का इडियम का मतलब है टू मच। नेक्स्ट, अब बात करते हैं हम Antonym Synonym की। तो स्पेशली मैंने देखिए किस तरीके से डिज़ाइन की है क्लास, आपको अच्छा लगेगा। कैसी क्लास जा रही है आप मुझे बताएंगे कमेंट में, आपको सीखने को मिला कुछ। कि सबसे पहले वर्ड लिखा है, उसके बाद उसके सिनोनिम्स लिखे हैं, उसके बाद उसके एंटोनिम्स लिखे हैं। मैं चाहता तो एक ही एक Synonym देता अगर मैं चाहता तो, और एक ही एक Antonym देता, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया है। मैंने एक वर्ड के पाँच पाँच चार चार Antonym Synonym लिए हैं ताकि आपको कोई भी मिलता है इनमें से तो आप झट से टिक कर दें। तो पहला वर्ड क्या है? पहला वर्ड है ऑडेसियस। ऑडेसियस इसका मतलब होता है निर्भीक या साहसी, जिसमें साहस हो। तो इसका Synonym क्या हो जाएगा? देखिए ऑडेसियस का Synonym होगा valiant, daring, brave, dauntless, bold, या इसको एक वर्ड और भी मैं ऐड करना चाहूँ तो कर सकते हैं आप, उसका नाम होता है करेजियस, करेज होना। नेक्स्ट इसके एंटोनिम्स क्या हैं? ऑडेसियस के antonyms modest, timid, wimpy, daunted, coward या करेजलेस बोल सकते हैं इसको। तो ये वर्ड है ऑडेसियस, ये हैं इसके Synonym, ये हैं इसके एंटोनिम्स। नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट वर्ड है हमारा एम्बिगुअस। एम्बिगुअस का मतलब क्या होता है? अनेकार्थी, जिसके बहुत सारे अर्थ निकलते हों, मीनिंग निकलते हों, या अस्पष्ट, यानी जो चीज़ क्लियर ना हो। इसके Synonym क्या हैं? Obscure, feeble, vague, equivocal, nebulous. फिर से बताता हूँ Synonym, obscure, feeble, vague, equivocal, nebulous, ये इसके Synonym है। एम्बिगुअस के Antonym क्या है? ल्यूसिड, एक्सप्लिसिट, क्लियर, ट्रांसपेरेंट, ये इसके Antonym है। नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट वर्ड है हमारा बेलफुल। बेलफुल का मतलब होता है बुरा, हानिकारक। तो बेलफुल के Synonym क्या हैं? तो Synonym देखते हैं, एविल, नॉक्सियस, हर्टफुल, डेट्रीमेंटल, ये इसके Synonym हैं बेलफुल के। फिर से बताता हूँ, evil, noxious, hurtful, detrimental. Baleful के Antonym क्या हैं? तो Antonym भी देख लेते हैं, गुड, हार्मलेस, पोलाइट, बेनिफिशियल। तो बेलफुल के Antonym क्या है? Good, harmless, polite, beneficial.
नेक्स्ट वर्ड क्या है? नेक्स्ट वर्ड है हमारा फैलेसियस। फैलेसियस इसका मतलब क्या होता है? गलत होना या झूठा होना। तो फैलेसियस के Synonym क्या है? Wrong, deceptive, false, erroneous. Fallacious के Synonym क्या हैं? फिर से बताता हूं, रॉन्ग, डिसेप्टिव, फॉल्स, इरोनियस। अब फैलोसियस के Antonym क्या क्या हैं? ट्रू, क्लियर, फेथ, करेक्ट। तो फैलेसियस के Antonym क्या है? True, clear, faith, correct. Next word क्या है हमारा? नेक्स्ट वर्ड है हमारा गैरुलस। गैरुलस इसका मतलब होता है बातूनी, जो बहुत ज़्यादा बातें करता है, बहुत बोलता है, उसको बोलते हैं गैरुलस। इसका Synonym क्या है? लोक्वेसियस, बर्बस, टाकेटिव। तो गैरुलस के Synonym क्या है? लोकेसियस, बर्बस, टाकेटिव। नेक्स्ट क्या है इसका? गैरुलस के अब Antonym की बात करते हैं, यानी कि विपरीत वर्ड, टेसीटर्न या टैकीटर्न और रेटिसिएंट। टैकीटर्न, रेटिसिएंट इसके Antonym है। अब एक बार मैं ये भी छोटी सी चीज़ बता देता हूँ। Synonym का मतलब होता है समानार्थी शब्द जिनके मीनिंग सेम हो, या पर्यायवाची शब्द जिसको बोलते हैं हिंदी में। Antonym का मतलब होता है विपरीत वर्ड जिनके मीनिंग अलग हो, भिन्न हो, उल्टे हो, उसको बोलते हैं Antonym. ये थी आज की क्लास। सारे पीडीएफ, सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। पीडीएफ तो आपको, अ, टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। ज्वाइन करें, पूरी पीडीएफ लें, मस्त प्रैक्टिस करें अच्छे से। सारे लेटेस्ट पैटर्न पे प्रैक्टिस कराई गई है, बहुत अच्छी प्लेलिस्ट में आपको मिलेंगी। एग्जाम के लिए आपको ऑल द बेस्ट। सेफ्टी के साथ एग्जाम देने जाएं। Bye, take care.